दोस्तों नमस्ते, उम्मीद करता हूँ आप लोग सब अच्छे हैं, ठीक हैं। दुर्गा पूजा चलने चलने आने वाली है, आ गई है, मतलब कल से शायद सप्तमी है दुर्गा पूजा की, तो आप सबको दुर्गा पूजा की और नवरात्रों की फिर से शुभकामनाएं देता हूँ। और ये बोलूँगा जी कि जिन जिन लोगों की फ्री फ्री कुंडली चार्ट रीडिंग में सिलेक्शन हुई है कुंडली की, उनकी रीडिंग में ये शायद सिक्स्थ कुंडली है जो पंद्रह पंद्रह अक्टूबर में जिनकी सिलेक्ट हुई है। इस बार ज़्यादा कुंडलियाँ रीड कर रहा हूँ बिकॉज इस बार ज़्यादा कुंडलियाँ आई थी, बहुत ज़्यादा कुंडलियाँ आई थी, तो इसलिए ज़्यादा कुंडलियाँ रीड कर रहा हूँ। और एक और चीज़ बोलूँगा, जो आपको भी अगर अपनी फ्री कुंडली चार्ट रीडिंग करवानी है तो मैं सिलेक्टेड कुंडली की फ्री कुंडली चार्ट रीडिंग करता हूँ और पर्सनल रीडिंग भी होती है जो कि चार्जेबल होती है। अगर आपको फ्री कुंडली चार्ट रीडिंग करवानी है तो आप मेरे को डिस्क्रिप्शन में जो नंबर है उस पर व्हाट्सएप ड्रॉप करिए। अगर आपकी कुंडली सिलेक्ट होती है, मैं फिर से बोलूँगा, अगर सिलेक्ट होती है तो आपकी रीडिंग हो जाएगी थर्टी अक्टूबर के बाद। अभी तीस अक्टूबर का राउंड चल रहा है, ठीक है। अब ये जो सेशन है ये शायद आखिरी सेशनों में होगा, इसके बाद शायद और रीडिंग नहीं करूँगा मैं, तो एक या अब ये और इसके बाद शायद एक शायद ही करूँ, तो इसके बाद ख़त्म हो जाएगा। तो जिनकी रीडिंग हो जाएगी इसके बाद जिनकी हो जाएगी, और जिनकी नहीं हुई है उनको यही बोलूँगा जिनकी रिपीट लिख के और फिर से अपना सब्सक्रिप्शन जो आपने सब्सक्राइब किया चैनल उसका नया फ्रेश स्क्रीनशॉट सेंड कर दीजिएगा और रिपीट लिख दीजिएगा। मैं नेक्स्ट राउंड में कोशिश करूँगा आप लोगों की रीडिंग फिर से करने की, ठीक है। अब ये जो कुंडली है ये मैंने इसलिए पिक करी है बिकॉज ये यंग है, अंकित हैं, ये अंकित उन्नीस साल के हैं और ये काफ़ी फोकस है लगता है अपने करियर को लेके, काफ़ी ज़्यादा चाहते हैं। होता है यंग एज में लोग काफ़ी अपना सोचते हैं जी कि मेरे को क्या करना चाहिए, कैसे करना चाहिए। तो अंकित चाहते हैं जी कि वो सिविल सर्विसेज में ज्वाइन करें, तो उसके रिगार्डिंग उन्होंने मुझसे सवाल पूछा है। अंकित, आपकी कुंडली में बहुत कुछ है, लेकिन आप आपने सिर्फ एक ही सवाल पूछा है तो मैं एक ही सवाल का जवाब दूंगा। तो बात कर लेते हैं। आपकी एज नाइनटीन है, अगर आप देखें तो आपकी एज नाइनटीन है, अभी उन्नीस साल के हैं आप, और आपको सिविल सर्विसेज के लिए आपने सवाल पूछा है। इसके अलावा आपके भी महादशा जो चल रही है अंकित, वो महादशा आपकी चल रही है, देखा जाए तो अभी महादशा आपकी वीनस की चल रही है, उसमें मरकरी की अंतर्दशा है, दो हज़ार पच्चीस तक चलेगी, अगस्त तक, जी हाँ, जून तक के महीने की। फिर केतु की अंतर्दशा लगेगी। केतु की अंतर्दशा थोड़ी प्रॉब्लम प्रॉब्लमेटिक होगी, एजुकेशन से रिलेटेड भी हो सकता है या रिलेशनशिप को लेके हो सकता है, जिसमें आपका फोकस लूज़ हो सकता है, तो उस टाइम पे ध्यान रखिएगा। अगस्त जून जून दो जून दो हज़ार पच्चीस से लेके उसके आजू बाजू से लेके और दो हज़ार छब्बीस दस तक, मतलब अक्टूबर महीने या नवंबर महीने तक का थोड़ा ध्यान रखिएगा, इस टाइम पे अपना फोकस लूज़ कर पाए कर सकते हैं। तो केतु की अंतर्दशा खास अच्छी रहने के चांसेस हो सकता है कि बेहतरीन हो या हो सकता हो कि प्रॉब्लमेटिक हो। तो केतु की अंतर्दशा एयर पर हवा है केतु, तो कुछ भी कर सकता है। उसके बाद सूर्य की अंतर्दशा लगे, महादशा लगेगी जो कि बेहतर रहेगा। अब ये आपके करियर के लिए कैसा बेहतर रहेगा कि नहीं रहेगा ये हम देख लेते हैं, ठीक है। अगर सिविल सर्विसेज बात करें तो आप इंडिया के टॉप प्रीमियम सिविल जॉब्स में मतलब गवर्नमेंट जॉब्स में अप्लाई करने का प्लानिंग कर रहे हैं तो इसके लिए आपका आपकी प्रिपरेशन और आपकी एबिलिटी काफ़ी अच्छी होनी चाहिए। आपकी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स और क्विक रिस्पॉन्स और आपका अंडरस्टैंडिंग ऑफ एवरीथिंग सोसाइटी से लेके लॉ से लेके सब कुछ का आपका अंडरस्टैंडिंग अच्छा होना चाहिए। तो हम यहाँ पे देख लेते हैं क्या कर सकते हैं इसके रिगार्डिंग। तो अगर हम आपकी कुंडली देखें तो आप मरकरी लगन के हैं। अगर आप मरकरी के हैं तो उसमें शुक्र मित्र राशि के हैं, मित्र हैं आपके, और लगन में बैठे हैं, और शनि भी आपके लगन में बैठे हैं, जो कि कहीं ना कहीं पॉजिटिव साइन है, क्योंकि शनि भाग्य का मालिक होकर लगन में बैठा है, ये काफ़ी पॉजिटिव साइन है। हालांकि शनि की महादशा अभी आ नहीं रही, लेकिन अंतर्दशा में जब भी शनि आएंगे आपको सडन गेन और भाग्य का सपोर्ट ज़रूर देंगे। साइमल्टेनियसली शुक्र भी अच्छी बैठे हैं, शुक्र की महादशा चल रही है और अभी बुध की अंतर्दशा चल रही है, तो आपका ब्रेन काफ़ी कैलकुलेटिव रहेगा, क्योंकि सिक्स्थ हाउस का ओनर है और शुक्र लगन का ओनर है, दोनों का होके वो तीसरे घर में बैठा है। तीसरा घर हम कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए देखते हैं, क्योंकि ये मेहनत का घर होता है, हार्डवर्क का घर होता है, और आपके लगन का जो मालिक है खुद थर्ड हाउस में जाके बैठा है और जिसमें पाँच नंबर लिखा है, तो यहाँ पे तत्कालिक मित्रता करी है मरकरी ने सूर्य के साथ में, क्योंकि सूर्य इस घर का ओनर है और हार्डवर्क का ओनर होके वो फोर्थ सेकेंड हाउस में बैठा है। इसके रिगार्डिंग बात करूंगा। अब मरकरी आपके थर्ड हाउस में बैठा है, जुपिटर आपके थर्ड हाउस में बैठा है और मार्स आपके थर्ड हाउस में बैठा है, जो आपको कॉम्पिटिटिव एग्जाम, और अगर मंगल को देखा जाए तो मंगल आपके सिक्स्थ हाउस का ओनर होकर थर्ड हाउस में बैठा है, मतलब ये भी एक कॉम्पिटिटिव एग्जाम, मेहनत और स्ट्रगल या डिस्प्यूट से निकलने का या वॉर से, फाइट से निकल के जीतने का एक साइन दिखाता है। अगर ये स्ट्रांग हो ये हाउस तो आप कहीं ना कहीं कहीं भी कोई भी प्रॉब्लम है उससे फाइट आउट करके निकलने का, निकल के जीत के निकलेंगे या वे आप पॉजिटिव निकलेंगे, ये साइन दिखाता है। तो मंगल अगर इस हाउस का ओनर होकर तीसरे घर में बैठा है, जो खुद कॉम्पिटिटिव का कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स का घर है, तो या करेज और मेहनत का घर है, तो यहाँ पे तीसरे घर में जो बैठा हुआ है मंगल, ये पॉजिटिव है, आपके लिए अच्छा देगा। गुरु भी अच्छा है, दसवें कर्मेश का मालिक कर्मेश होके तीसरे घर में बैठा है, तो वर्क आपका अच्छा रहेगा। गवर्नमेंट जॉब के अपनी अपनी मेहनत से आप सब कुछ करेंगे और अपने करेज से और अपनी मेहनत से आप कुछ ना अपने जीवन में सक्सेस ले लेंगे। तो ये अगर आप सिविल सर्विस में, सिर्फ आप सिविल सर्विस के आप गवर्नमेंट जॉब के लिए कोशिश कर रहे हैं तो ज़रूर आप कोशिश कर सकते हैं। अभी का समय अच्छा चल रहा है, क्योंकि शनि में आपका, माफ़ कीजिएगा, आपका वीनस में शुक्र में आपका बुध चल रहा है, तो इस कारणवश 2025 8 जून तक, जून 12 तक आपका अच्छा है 2025 के, उस टाइम पे आप मेहनत कर सकते हैं। अगर आपका ग्रेजुएशन तब तक कंप्लीट ना हो तो एक साल के थोड़ा सा आपको प्रॉब्लम हो सकता है, तो उस साल को ज़रा सा फोकस करेगा। आपके जीवन में फीमेल जो हैं वो उनका सपोर्ट अच्छा रहेगा। तो इस वजह से आपके फीमेल्स के साथ अच्छा सपोर्ट रहेगा और वो आपको कहीं ना कहीं हेल्प करेंगी। तो और आपके क्या बोलते हैं उनके फादर अगर देखा जाए तो कहीं ना कहीं उनके जो गाइडिंग पीपल है, जो पेरेंट्स है, वो भी आपको सपोर्ट कर सकते हैं। तो यहाँ देख सकते हैं जी कि एक साल के लिए थोड़ा प्रॉब्लमेटिक रहेगा ये। उसके बाद सूर्य की महादशा लगेगी तो सूर्य आपका तीसरे घर का ओनर होके बारहवें घर में, सेकंड हाउस में बैठा है, तो अपने से बारहवां होके बैठा है। देखिए यहाँ पे तीसरे घर में पाँच नंबर लिखा है, हालांकि मित्र राशि में बैठा है सूर्य और जस्ट उसके पीछे सूर्य बैठा है। तो इस कारणवश हो सकता है जी कि आपको कहीं ना कहीं फैमिली के ऐसे कोई मैटर्स आ जाए जो आपको प्रॉफिटेबल दिखे, या आपके फैमिली में ऐसी कोई चीज़ें होए जिससे आपको वहाँ पे इंटरेस्ट ज़्यादा हो जाए। तो सूर्य की महादशा में शायद ये आपको देखना पड़ेगा, इसको लेके आपको फोक, आपका फोकस हो सकता है चेंज हो जाए, क्योंकि यहाँ पे बारहवां होके बैठा है, ये नेगेटिव है। तो सूर्य नमस्कार करिए, सूर्य का जाप करिए, सूर्य देव की पूजा करिए और इस और मंगल और जुपिटर और मंगल बुध की भी आप कोई ना कोई उपाय करिए, आपको अच्छा फल मिलेगा। सूर्य का जरूर करिए, क्योंकि यहाँ पे हो सकता है जी कि फैमिली में ऐसा कोई रीज़न क्रिएट हो जाए जी कि आपका फोकस चेंज हो जाए। हालांकि वो नेगेटिव नहीं करेगा सूर्य, घर घारी मतलब दूसरी चीज़ों में पॉजिटिव रहेगा, आ, लेकिन जो आप पूछ रहे हैं सवाल उसमें आपको वहाँ पे कहीं ना कहीं लैकनेस दे। आप गवर्नमेंट जॉब में सिर्फ सर्विस सिविल सर्विसेज नहीं, कोई और भी कर सकते हैं। गुरु पॉजिटिव है आपका, मंगल पॉजिटिव है, तो स्पोर्ट्स रिलेटेड भी कोई भी अगर जॉब पकड़ना चाहते हैं गवर्नमेंट में, या तो आर्मी या सिक्योरिटी रिलेटेड या कैलकुलेशन बैंकिंग, कोई भी नौकरी मिले आप कर सकते हैं, अभी के लिए कोई प्रॉब्लम नहीं है। और अगर आपको कोई छोटा एसएससी या वगैरह कोई भी एग्जाम मिले उसमें भी ट्राई कर सकते हैं। ठीक है अंकित, उम्मीद करता हूँ आपको अच्छा लगा, पसंद आया। Thank you.